नमस्कार। जब 1947 में भारत आज़ाद हुआ तो उसके साथ साथ भारत का बंटवारा भी हुआ था। दुनिया के नक्शे पर पाकिस्तान नामक एक इस्लामिक देश का उदय हुआ। इस्लामिक देश होने की वजह से पाकिस्तान की दुनिया के दूसरे इस्लामिक देशों से नज़दीकियां भी बढ़ीं और इसी दौरान Saudi arab ने पाकिस्तान को सिर आंखों पर बिठाया। पाकिस्तान और Saudi arab की दोस्ती की मिसाल ऐसी कि जब भी आर्थिक रूप से पाकिस्तान कमज़ोर पड़ा तो वो कर्ज के लिए वर्ल्ड बैंक का रुख करने से पहले Saudi arab का रुख करता रहा। Saudi arab ने हर संभव पाकिस्तान की मदद की। कश्मीर के मसले पर भारत और पाकिस्तान बीते चौहत्तर साल में तीन बार युद्ध के मैदान में आमने सामने आ चुके हैं और हर बार Saudi arab ने पाकिस्तान का साथ दिया। बांग्लादेश के निर्माण में तत्कालीन इंदिरा गांधी सरकार ने जब खुलेआम पाकिस्तान के खिलाफ मोर्चा खोला तो Saudi arab ने भारत की भर्त्सना की। बीते दिनों जब इमरान खान की सरकार आर्थिक तंगी से गुजर रही थी, पीएम इमरान ने ऐलानिया कबूल किया था कि पाकिस्तान की तिजोरी में सिर्फ एक महीने की रकम है और उन्हें देश चलाने के लिए आर्थिक मदद की दरकार है। तब सऊदी ने अपनी दोस्ती की मिसाल कायम रखते हुए छः अरब बीस करोड़ डॉलर की मदद दी। सऊदी और पाक दोस्ती के ऐसे कई मिसाल इतिहास के पन्नों में दर्ज हैं, लेकिन आखिर क्या वजह है कि अब Saudi arab पाकिस्तान को आंखें दिखा रहा है? आखिर क्यों पाकिस्तान के army chief Qamar Javed Bajwa Riyadh की यात्रा पर गए तो सऊदी प्रिंस ने उनसे मिलने से इनकार कर दिया? आखिर क्यों सऊदी ने पाकिस्तान को कर्ज में दी गई रकम को जल्द से जल्द वापस करने का फरमान जारी कर दिया? तो आज khabar dunia में देखेंगे जिगरी यार की दोस्ती में क्यों आई दरार, क्या भारत ने कराई है सऊदी और पाक में तकरार? लेकिन शुरुआत सुर्खियों से। अमेरिका में चुनावी सरगर्मी के बीच बयानबाजियों में हुआ इजाफा। अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने पूर्व राष्ट्रपति पर कसा तंज, बोले बराक ओबामा ने अच्छा काम नहीं किया, इसीलिए मैं राजनीति में आया। चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग का उन्हीं की पार्टी में हो रहा है विरोध। सेंट्रल पार्टी स्कूल की पूर्व प्रोफेसर ने जिनपिंग पर निशाना साधते हुए कहा, देश को खत्म करने पर तुले हैं जिनपिंग। तुर्की को ब्लैक सी में मिला बड़ा खजाना। तुर्की के राष्ट्रपति रजब तैयब एर्दोगन ने खुशी जाहिर करते हुए कहा, नए युग की होगी शुरुआत। Saudi arab और पाकिस्तान के बिगड़ते रिश्ते को वर्तमान घटनाक्रम के लिहाज से देखा जाए तो कहा जा सकता है कि पाकिस्तानी विदेश मंत्री शाह महमूद कुरैशी के एक बयान ने पाकिस्तान को सऊदी से दूर कर दिया है। अभी हाल ही में कुरैशी ने कश्मीर मुद्दे पर एक टीवी इंटरव्यू में Saudi arab की तीखी आलोचना की थी। कुरैशी ने कहा था कि भारत ने अब जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 को ख़त्म किया है और तभी से Saudi arab ने इस पर कोई ठोस प्रतिक्रिया नहीं दी है, उसने इसका विरोध नहीं किया, जबकि पाकिस्तान बार बार इस मसले को ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉन्फ्रेंस यानी ओआईसी में उठाने की मांग कर रहा है। पाकिस्तानी विदेश मंत्री ने धमकी भरे अंदाज में कहा था कि पाकिस्तान अब खुद ही कश्मीर मसले पर ओआईसी की बैठक बुलाएगा। आपको बता दूं कि ओआईसी सन सत्तावन देशों का एक संगठन है जिसमें चौवन मुस्लिम देश हैं, जबकि तीन देश ऐसे हैं जहां मुसलमानों की संख्या कम है। ओआईसी का हेडक्वार्टर Saudi arab के जेद्दाह शहर में है। जब Saudi arab में स्थित ओआईसी की बैठक Saudi arab के बिना ही बुलाने की धमकी अगर कोई देश दे रहा हो तो तलखियां तो बढ़ेंगी ही। ठीक ऐसा ही हुआ भी। सऊदी पाकिस्तान से नाराज हो गया। पाकिस्तानी सेना प्रमुख बाजवा आनन फानन में रियाद पहुंचे, लेकिन उनका स्वागत उस गर्मजोशी से नहीं हुआ जैसा पहले हुआ करता था। कुछ मीडिया रिपोर्ट्स में बताया गया है कि नाराज सऊदी अब पाकिस्तान को दिए कर्ज की रकम को वापस मांग रहा है। खैर, आर्थिक या सामरिक भागीदारी में दोनों देश किस हद तक जा सकते हैं ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा, लेकिन यहाँ सवाल ये उठता है कि दोनों देशों की दोस्ती में आई इस दरार के पीछे सिर्फ पाकिस्तानी विदेश मंत्री शाह महमूद कुरैशी का बयान है? इतनी गहरी दोस्ती क्या एक बयान मात्र से टूट की कगार पर आ सकती है? क्या हिंदुस्तान की वजह से Saudi arab पाकिस्तान से दूर हो रहा है या कोई और कारण है? इन सवालों के जवाब के लिए हमें वर्तमान वैश्विक समीकरणों पर गौर फरमाना होगा। दरअसल बीते कुछ वर्षों में रणनीतिक तौर पर अमेरिका और चीन ने अपने अपने प्रभाव क्षेत्र को बढ़ाने पर जोर दिया है। दो अलग-अलग खेमों में बंटती हुई दुनिया दिखाई दे रही है। एक तरफ अमेरिका, इजराइल, Saudi arab और संयुक्त अरब अमीरात हैं, जिसमें भारत भी बखूबी अपनी भूमिका निभा रहा है, तो दूसरी तरफ चीन, पाकिस्तान, ईरान, बांग्लादेश, मलेशिया जैसे देश हैं। मलेशिया में तो चीन की मदद से एक बड़ा इस्लामी शिखर सम्मेलन भी हाल ही में संपन्न हुआ है, जिसमें पाकिस्तान और ईरान ने बढ़ चढ़कर शिरकत की है और इसमें Saudi arab मौजूद नहीं था। दरअसल चीन इस्लामी दुनिया को दो भागों में बांटने की रणनीति पर काम कर रहा है और Saudi arab का विकल्प खड़ा करना चाहता है। इसके लिए वो ईरान, मलेशिया, बांग्लादेश और पाकिस्तान जैसे देशों को अपनी तरफ मिला रहा है। चीन ने ईरान के साथ अगले 25 वर्षों के लिए एक अहम समझौता किया है, जिसमें दोनों देश अपनी अपनी मुद्रा यानी करेंसी में यानी अमेरिकी डॉलर के बिना ही लेन देन कर पाएंगे। पाकिस्तान में भी चीन का बड़ा निवेश ग्वादर बंदरगाह और चीन पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर यानी सीपीईसी के रूप में हो रहा है। इस तरह पाकिस्तान और ईरान दोनों ही चीन के नज़दीक आ रहे हैं। हम सब जानते ही हैं कि ईरान अमेरिकी प्रतिबंधों को इन दिनों झेल रहा है और उसकी आर्थिक निर्भरता पेट्रोलियम पदार्थों की बिक्री पर रही है, लेकिन अब चीन उसका सबसे बड़ा खरीदार हो गया है। यही हाल बांग्लादेश और मलेशिया सहित कई और एशियाई देशों का है, जहां चीन खुलकर निवेश कर रहा है। ठीक इसी तरह रूस भी एंटी अमेरिका लॉबी की मदद कर रहा है। मगर भारत में जब से मोदी सरकार सत्ता पर काबिज हुई है, तब से अमेरिका परस्ती के कई नमूने देश ने देखे हैं। भारत सामरिक हथियारों का सबसे बड़ा खरीदार है। उस नाते भारतीय बाजार अमेरिका और इजराइल को ज़्यादा मुफीद लगते हैं। इधर इजराइल और uae के बीच भी एक महत्वपूर्ण समझौता हुआ है, जिसकी घोषणा अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने की है। कहा जा रहा है कि ईरान के खिलाफ गोलबंदी के लिए इजराइल और संयुक्त अरब अमीरात के बीच अमेरिका ने ही इस ऐतिहासिक समझौते को अंजाम तक पहुंचाया है। इस समझौते के बाद एक तरफ जहां अमेरिका इस्लामिक देशों को दो भागों में बांटने और ईरान को अलग-थलग करने में सफल होता दिखाई दे रहा है, तो वहीं इस खेमे में भारत भी मौजूद नजर आ रहा है।
जबकि चीन भारत के पड़ोसियों को अपने खेमे में लेकर भारत को ही घेर रहा है। मगर बात जब सऊदी और पाकिस्तान के बिगड़ते रिश्ते पर आती है तो दोनों तरफ आर्थिक और सामरिक नफा नुकसान के अलावा दुनिया में अमेरिका और चीन की बढ़ती खेमेबाजी सामने आ जाती है। UAE और इसराइल के बीच समझौते के बाद पाकिस्तानी प्रधानमंत्री इमरान खान ने फिलिस्तीन के समर्थन में बयान दिया है, जो आने वाले समय में पाकिस्तान को न सिर्फ अमेरिका और इसराइल से दूर करेगा बल्कि UAE से भी पाकिस्तान की दूरियां बढ़ेंगी। लेकिन भारत की वर्तमान सरकार भले यूनाइटेड नेशन में फिलिस्तीन का सपोर्ट करती रही हो, लेकिन खुले तौर पर इसराइल के साथ उसकी दोस्ती फिलिस्तीन के मामले में भारत के रुख पर संशय पैदा करती है। मगर पाकिस्तान के पीएम फिलिस्तीन पर स्पष्ट हैं और अब ये साफ नजर आ रहा है कि पाकिस्तान चीन की मदद से एक अलग इस्लामिक गुट को लीड करने की ओर बढ़ रहा है और यही वजह है कि कश्मीर के मसले पर पाकिस्तान Saudi Arab से अपना समर्थन चाहता है, जो उसे अब तक नहीं मिल पाया है और नतीजतन दोनों जिगरी दोस्तों के बीच दूरियां बढ़ गई हैं। आपको बता दूं कि दोनों देशों के बीच एक समझौते के तहत पाकिस्तान की फौज Saudi Arab के किंगडम की सुरक्षा के लिए 60 के दशक से रियाद में तैनात रहती आई है और ये सिलसिला दोनों देशों के बीच हालिया तल्खियों में भी जारी है, जो बताता है कि दोस्ती की दीवार अब भी मजबूत है, लेकिन दरार तो पैदा हो चुकी है। अब पाकिस्तानी पीएम इमरान खान और सऊदी प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान खुद को अमेरिका और चीन से अलग रखकर अपनी दोस्ती को मजबूत करने के लिए क्या कदम उठाते हैं, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन इस वक्त जिस प्रकार सऊदी ने पाकिस्तान से कर्ज वापसी का फरमान जारी किया है, उससे पाकिस्तान सकते में है, उसका खजाना खाली है और विदेश मंत्री कुरैशी चीन से कुछ मदद की गुहार के साथ बीजिंग के दौरे पर जा चुके हैं। तो ये थी आज दो यारों के बिगड़ते रिश्ते की कहानी। khabar dunia में आज के लिए बस इतना ही। देखते रहिए DB Live. नमस्कार।